So what's up guys, so guys आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है और खासकर बिगनर्स को तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमें inspection time में क्या करना चाहिए। जो हमें 15 सेकंड्स का inspection time होता है उसमें हमें क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या वो स्टेप्स है जिससे हम अपनी क्यूबिंग को और अपनी स्पीड को रिड्यूस कर सकते हैं और अपनी एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं। तो जो 15 सेकंड का इंस्पेक्ट, सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ अगर जिनको ना पता हो कि inspection time क्या होता है, तो आप जब भी क्यूब सॉल्व करते हैं या कॉम्पिटिशन्स में जाते हैं तो आपको 15 सेकंड क्यूब को इंस्पेक्ट करने के लिए मिलते हैं। लाइक वो स्क्रैम्बल करके पास आ, आपके पास आता है एंड आपको 15 सेकंड्स मिलते हैं कि आप उस क्यूब को इंस्पेक्ट करें एंड then 15 second के बाद आपको अपना सॉल्व स्टार्ट करना होता है। तो वो जो 15 सेकंड है वो बहुत ज़्यादा क्रूशियल होते हैं, उनको आपको हमेशा अच्छे से यूटिलाइज करना पड़ता है, वरना आपकी स्पीड थोड़ी डगमगा सकती है। ओके, तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप CUBELELO पे शॉपिंग करते हैं तो मेरा कोड INDIA यूज़ कीजिए चेकआउट के टाइम पे एंड आपको मिल जाएगा फिफ्टी रुपीज़ का ऑफ। एंड आप मेरे सारे क्यूब्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। एंड हमारे चैनल पर 89 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं, सिर्फ 11 के सब्सक्राइबर्स बाद हमारा चैनल 100 के सब्सक्राइबर्स हिट कर देगा, जिसके बाद बहुत सारे सरप्राइजेस आने वाले हैं, give away, face reveal and unboxings और भी बहुत सारे सरप्राइजेस। ओके, तो बस यार ऐसे सपोर्ट करते रहें एंड जल्दी जल्दी 11 के सब्सक्राइबर्स हमारे पूरे हो जाएं, उसके बाद 100 के सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो एंड देखते हैं हम कि हम inspection time में हमें क्या-क्या करना चाहिए। सो, सबसे पहली बात आती है inspection time में हमें आ, कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए। लाइक हमें inspection time आ, हमारा स्टार्ट हो चुका है एंड हमें क्या-क्या सबसे पहले ऑब्जर्व करना चाहिए। तो क्यूब सॉल्व करने में हम लाइक मैं स्क्रैम्बल कर देता हूँ एंड मान लीजिए मेरा 15 सेकंड का inspection time चल रहा है, तो मैं क्या ऑब्जर्व करूंगा? तो मैं ऑब्जर्व करूंगा कि मेरी क्रॉस एजेस कौन कौन सी है। जैसा कि आपको पता होगा अगर आप सी फॉप सॉल्वर हैं और मैक्सिमम मेरे व्यूअर्स सी फॉप सॉल्वर ही हैं, तो अगर आप सी फॉप सॉल्वर है तो पता होगा कि क्रॉस हम स्टार्टिंग में बनाते हैं, बिगिनर में भी हम क्रॉस ही बनाते हैं, ठीक है। तो क्रॉस बनाएंगे तो सबसे पहला मेरा ये काम होगा कि मैं inspection time में अपनी क्रॉस एजेस देखूंगा। क्रॉस एजेस कौन कौन सी, लाइक मेरी एक क्रॉस एज ये रही, एक क्रॉस एज ये रही, एक ये रही एंड एक ये रही। फिर सेकंड टाइम मेरा ये होगा कि मैं क्या करूंगा, उसमें से देखूंगा कि गुड और बैड एजेस कौन सी है और मेरे को देखते ही से पता चल जाएगा कि ये मेरी गुड एज है, ये मेरी बैड एज है, ये गुड एज है एंड ये बैड एज है, ठीक है। उसके बाद मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं क्रॉस बनाना स्टार्ट कर दूंगा क्योंकि 15 सेकंड इसमें मेरे यूटिलाइज कंप्लीटली नहीं होंगे। बट कुछ कुछ लोग यार एडवांस आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाएंगे आपको क्या लगेगा, आप क्रॉस को भी inspection time में क्रैक कर पा रहे हैं एंड साथ ही साथ आपको अपना फर्स्ट एफ ट्वेल्व पेयर भी क्रैक कर लेना है क्रॉस में। ओके, लाइक मैं जैसे अभी मैं ये नहीं बताऊंगा कि आपको क्रॉस के साथ साथ ही अपना फर्स्ट एफ ट्वेल्व पेयर देख लेना है।
मैं आपको ये बता रहा हूं कि आप क्रॉस जैसे क्रॉस का अपना लास्ट स्टेप कंप्लीट करें, उसी में आपको अपना लास्ट जो फर्स्ट एफ ट्वेल्व पेयर है उसे देख लेना है। कैसे बोल रहा हूं ये मैं आपको बताता हूं। लाइक ये वाला हमारा क्रॉस है, इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, एक मूव यहाँ हम इसको आगे बढ़ा देंगे, लाइक एक मूव एंड दो मूव, क्योंकि हमें पता है ऑरेंज हमारा कहां पर होता है, ग्रीन के राइट साइड। हमने ऑरेंज लगाया, देन हम देखेंगे डबल मूव करके ब्लू को लगाएंगे एंड फिर डबल मूव करके अपना रेड लगाकर जब हम इसे अलाइन कर रहे होंगे तब हम अपना फर्स्ट एफ ट्वेल्व पेयर जो कि मैंने यहाँ पर देख लिया एंड हम उसे लगा देंगे। एंड फाइनली जब हम अपना एफ ट्वेल्व पेयर सॉल्व करेंगे तो हमारा कुछ टाइम रिड्यूस हो जाएगा क्योंकि हमने ये inspection time में इसे क्रैक कर लिया था। ओके, लाइक अब मैं दोबारा एक बार आपको बताता हूँ एग्जाम्पल करके कि हम inspection time में करते क्या हैं। तो देखिए inspection time मेरा चल रहा है। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले अपने क्रॉस एजेस देख लूंगा, एक, दो and third one and fourth one. तो देखिए अब मैं कैसे अरेंज करूंगा, आपको पता है ग्रीन हमारे राइट रेड की राइट साइड होता है, मैंने इसको ग्रीन को लगाया। देन मुझे ऑरेंज का पता है कि ऑरेंज मेरा कहाँ पर होता है, मैंने बी टू करके ऑरेंज को लगाया एंड हमारा ब्लू का स्लॉट खाली है, मैंने ब्लू को भी लगा दिया। साथ ही साथ जब मैं अपने ब्लू को लगा रहा हूँगा तब आपको क्या देखना है, आपका एफ ट्वेल्व पेयर देख लेना है। लाइक मैंने इसको लगाया एंड मैंने अपना एफ ट्वेल्व पेयर जो ब्लू और रेड वाला था वो मैंने देख लिया, इसको मैं लगा दूंगा अपने तरीके से। देन इसी के साथ साथ मैंने सेकंड एफ ट्वेल्व पेयर देख लिया। तो inspection time में आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है, स्टार्टिंग में आपको इतना ज्यादा प्रैक्टिस करना है कि inspection time में आप क्रॉस को अपने बना लें, मतलब inspection time में अपने दिमाग में क्रॉस को बना लें एंड फाइनली जैसे ही आपका inspection time खत्म हो आप तुरंत के तुरंत उसे एग्जीक्यूट कर पाए। ओके, देन आपको जब आप और प्रैक्टिस करने लग जाएं तब आपको सेकेंडली ये देखना है, क्रॉस एजेस के बाद आपको अपना फर्स्ट एफ ट्वेल्व पेयर देखना है। अब ये बहुत लोगों की यार वो हो जाती है कि स्टार्टिंग में ही हमें एफ ट्वेल्व पेयर देख लेना है या फिर बाद में देखना है। तो मैं पर्सनली ये रिकमेंड करता हूँ कि आप स्टार्टिंग में क्या करें, क्रॉस को बना लें एंड जब आप क्रॉस की लास्ट एज लगा रहे हो तभी आप अपना एफ ट्वेल्व पेयर को देख लें। ठीक है, तो मेन आपका फोकस किस पे रहेगा, आपको क्रॉस को अपने inspection time में कंप्लीट कर लेना है। अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको बताता हूँ कि कैसे हम करते हैं। तो मैं सॉल्व करूंगा आपके सामने क्रॉस बनाने के और देखेंगे कि हम बिना inspection time के हम कितना टाइम ले रहे हैं एंड आफ्टर inspection time हम कितना टाइम ले रहे हैं। ओके, सो मैं चलिए अब स्क्रैम्बल करता हूँ क्यूब को एंड बिना inspection time and with inspection time आपको अपने क्रॉस सॉल्व दिखाता हूँ। तो मैं सबसे पहले स्क्रैम्बल कर लेता हूँ। सो ये मैंने स्क्रैम्बल कर लिया। अब मैं डायरेक्टली क्या करूंगा, इसे स्टार्ट करूंगा एंड देखूंगा कि मेरा कितना टाइम लगता है। तो देखिए सबसे पहले मेरे को ये देखना पड़ेगा कि क्रॉस कैसे है। तो देखिए बहुत ज्यादा टाइम लग चुका है क्योंकि मैंने इंस्पेक्ट नहीं किया था। ठीक है, पांच करके दिखाता हूं आपको एंड फिर दिखाता हूं कि कैसे हम कर सकते हैं। तो एक बार और मैं इसे कैंसिल करता हूं एंड फिर मैं एक बार और सॉल्व करके आपको दिखाता हूं। सो चलिए मैं दूसरा सॉल्व करता हूं आपके सामने।
अब स्टार्ट करता हूँ मैं बिना इंस्पेक्ट किए और आप देखेंगे कि कितना वेरिएशन आता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं एक्चुअली स्क्रीन में भी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है स्क्रीन में देखने में। आप देखिए सिक्स सेकंड्स का आपको दिखेगा एक्चुअली मैं एवरेज तीन करके दिखाता हूँ आपको एंड फिर दिखाता हूँ कि कैसे हम इसमें क्या एवरेज आता है हमारा। ठीक है तो मैं लास्ट सॉल्व करता हूँ सो लास्ट स्क्रैम्बल मैं कर देता हूँ एक बार। एक्चुअली स्क्रीन में देखने में प्रॉब्लम हो रही है तो देखिए मैं स्टार्ट करता हूँ बिना इंस्पेक्ट किए एंड मैं देखता हूँ। सो, देखिए इसमें तो और ज़्यादा बेकार आया है। अब मैं बताता हूँ आपको कि inspection time के साथ हमारा कितना ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा। ये तो बहुत ज़्यादा गंदा एवरेज आ रहा है like six second seven second अगर आप क्रॉस में ही यूटिलाइज कर देंगे तो सब ट्वेंटी तो आप बिल्कुल नहीं हो पाएँगे। तो approximate two to three second या फोर सेकेंड भी अप्रोक्सीमेट मान सकते हैं आप कि इतने के अंदर आपको क्रॉस को बना लेना है। तो inspection time को अगर आप प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। तो अब मैं inspection time के साथ आपको करके दिखाता हूँ सॉल्व तो मैं इसको कर लेता हूँ कट एक बार एंड अब दिखाता हूँ मैं सॉल्व करके आपको inspection time के साथ। तो चलिए गाइस अब हम देखते हैं कि inspection time को लेकर हमारे कितने सॉल्व्स आते हैं। पहले सिक्स टू सेवन का एवरेज आ रहा था, अब मैं एक बार स्क्रैम्बल करके आपको दिखा देता हूँ। तो थोड़ा स्क्रीन में देख रहा हूँ, इस वजह से आपको वेरिएशंस देखने को मिल सकती हैं लाइक सॉल्व में एक दो सेकंड का फर्क हो सकता है क्योंकि स्क्रीन में देखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है तो अब मैं करता हूँ इसका inspection time ऑन एंड देखते हैं हम अपना सॉल्व करते हैं। ओके सो
Eight seconds. Twelve seconds.
सो जैसा कि आप देख सकते हैं inspection time के साथ जो हमारा फ़र्स्ट टाइम आया वो 2.77 सेकंड आया है। अब मैं एक और सॉल्व दो सॉल्व और करके दिखाता हूँ, फिर हम इंप्रूवमेंट देखेंगे कि हमारा कितना आता है। सो, अब हम दूसरा स्क्रैम्बल करते हैं एंड देखते हैं कि हमारा क्या सॉल्व आता है। एंड सो ये हमारा दूसरा स्क्रैम्बल हो चुका है inspection time मैं ऑन करता हूँ एंड देखते हैं हमारा इस बार क्या सॉल्व आता है। सो क्रॉस एजेस मैंने अपनी देख ली हैं and
Eight seconds.
it's good
Twelve seconds.
so जैसा कि आप देख सकते हैं वापस 2.69 सेकंड का आया है टाइम ये गलती से स्टार्ट हो गया है। सो, अगर मैं आपको अपनी टाइमिंग दिखाऊं तो पहली टाइमिंग 2.69 आई थी ये वाली भी 2 पॉइंट के अप्रॉक्स आई है। थर्ड टाइमिंग दिखाते हैं फिर वीडियो के एंड करते हैं। सो, मैं थर्ड स्क्रैम्बल करता हूं एंड दिखाता हूं फिर आपको कि ऐसी टाइमिंग आती है। सो, स्क्रैम्बल कर दिया है मैं inspection time अपना यूटिलाइज करके देखता हूं एंड देखते हैं हमारी क्या टाइमिंग आती है। सो, इस बार थोड़ा सा शायद हार्ड स्क्रैम्बल आ चुका है बट कोई बात नहीं।
Twelve seconds.
एंड 5.86 ये वाली थोड़ी सी ज़्यादा हो चुकी है क्योंकि हार्ड स्क्रैम्बल एंड प्लस ये स्क्रीन की भी प्रॉब्लम आ रही है। ओके सो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है। पहले सिक्स टू सेवन सेकंड आ रहा था अप्रॉक्सीमेट टू सेकंड पर आ चुका था थ्री सेकंड तक, ठीक है? तो inspection time को आप जितना अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे उतना ज़्यादा आपका लिए अच्छा होगा। एंड ट्राई कीजिएगा कि लास्ट में आप अपना एक F twelve pair first F twelve pair भी देख लीजिए ताकि आपका टाइम और भी ज़्यादा इंप्रूव हो। तो I hope आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगा होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। Okay friends, thank you for watching.